आज मैं आपके लेकर आई हूँ मैगी की बहुत ही टेस्टी यूनिक और चटपटी सी रेसेपी जिसे बनाने के लिए बहुत ही कम इंग्रेडियन लगने वाले हैं साथ में चटपट से पांच मिट के अंदर ये बनकर तयार हो जाता है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और आप अपने टेस्ट के साप से भी डाल सकते हैं चिली फ्लैक्स डाल देंगे एक चोटी चमच तो ये भी आप अपनी टेस्ट के साप से ले सकते हैं दो बड़ी चम्मच हमने लिए यहाँ पर टमैटो सॉस, दो छोटी चम्मच हमने लिए यहाँ पर सोया सॉस, तो यह जितने भी इंग्रिडेट हम डाल रहे हैं आपको सभी को लेना है, दो से से हमने लिए हैं यहाँ पर मैगी मसाला, क्योंकि हम यहाँ पर दो से से मैगी बन करना है यहां पर हमें जो गैस का फ्लेम हो उसको मीडियम टू लो रखना है बहुत हाई फ्लेम पर ना कर नहीं तो बटर जो है वो जल जाएगा और फिर हमारी वो जो मैगी का असली टेस्ट है वो चला जाएगा और अब हम इसमें डाल देंगे चौप किया हुआ धनिया आप इनको हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है अब यहां पर आप चाहे तो गैस का फ्लेम हाई कर सकते हैं जिससे कि हमारे मैगी में बहुत ही बढ़िया सा स्मोकी वाला फ्लेवर भी आ जाए और टेस्टी भी लगे बहुत ही जटपड से बिना किसी वेजिस के इस्तमाल के हम यह मैगी को बना कर तयार कर रहे हैं इसमें वेरियेशन आप अपने इसाप से कर सकते हैं अगर आपको वेजिस भी एड करनी हो तो कर सकते हैं लेकिन बिल्कुल सेम प्रोसेस से अगर आप बनाएंगे आ तो आपको यह बहुत ही टेस्टी लाजबा और पहले की बनाई यह बहुत ही टेस्टी यूनिक स्टाइल मैगी आप एक बार इस तरीके से बनाकर ज़रू ट्राइ कीजेगा हर बार आप ऐसे ही बनाएंगे आपको मेरी आज की रेस्पी पसंद आई होगी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक से और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न बार बड़ ग्नाएंगे आपको मेरीक बार आपको से बनाएंगे बनाएंगे आपको।